शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। शासन को लाखों रुपयों का चूना लगाने का शिक्षण विस्तार अधिकारी का असफल प्रयास। जिला परिषद सदस्य मनीष पुसाटे ने मामले को आगे लाया। बिना अनुदानित संस्था में हुई सेवा का सेवा निरंतर और भुगतान संरक्षण का प्राप्त किया था आदेश। वर्धा जिला परिषद के अंतर्गत हिंगनघाट के शिक्षा विस्तार अधिकारी सुभाष टाकरे ने अपनी पिछली सेवा को अनुदानित वाली संस्था होने का बहाना करके विठोबाजी आमले अध्यापक महाविद्यालय ब्रह्मपुरी के एक गैर अनुदानित संस्थान से जोड़ा। सेवा और वेतन की सुरक्षा के लिए आदेश सीईओ से प्राप्त किए गए। इस आदेश के कारण विस्तार अधिकारी को सातवें वेतन आयोग की पुष्टि और नए वेतन के कारण पुराने वेतन संरक्षण और वेतन के बकाया से लाखों रुपयों का आउट ऑफ पॉकेट लाभ मिलने वाला था। जैसे ही जिला परिषद सदस्य मनीष पुसाटे ने इस अवैध आदेश के बारे में सुना, उन्होंने माननीय मुख्य कार्यकारी अधिकारी डॉक्टर सचिन ओम्बासे के पास लिखित शिकायत दर्ज कराई और मामले की जांच और दोषियों के खिलाफ आपराधिक कार्रवाई की मांग की। शिक्षा विभाग ने माननीय मुख्य कार्यकारी अधिकारी के आदेश पर 9 जून को सुनवाई की थी। इस बात की पुख्ता खबर है कि इस सुनवाई में यह तय किया गया था कि वेतन संरक्षण नहीं दिया जा सकता क्योंकि यह अवैध था। भले ही सरकार द्वारा लाखों रुपए के गबन को बचा लिया गया है, लेकिन यह पता लगाना आवश्यक है कि पिछले अवैध आदेश को कैसे पारित किया गया और प्रशासनिक यंत्रणा इस मामले में कैसे लापरवाह रही और इस मामले में दोषियों के खिलाफ कार्रवाई आवश्यक है। सेवाओं को जोड़कर वेतन की सुरक्षा के लिए फाइल शिक्षा विभाग, सामान्य प्रशासन विभाग और वित्त विभाग से नियमानुसार परिचालित की गई है, लेकिन उपरोक्त विभागों में से किसी का भी कर्मचारी और अधिकारी यह सत्यापित किए बिना आगे बढ़ते रहे। पिछले संगठन को सब्सिडी दी गई थी या नहीं, जिसके चलते सेवा की निरंतरता और भुगतान सुरक्षा के आदेश के पारित हो गए थे। इसने जिला परिषद की कार्यशैली पर सवालिया निशान खड़ा कर दिया है। जिला परिषद में काम करने वाले प्रत्येक कर्मचारी और अधिकारी को पता है कि गैर सब्सिडी वाले संगठन की सेवा के संबंध में सेवाओं को जोड़ने के बारे में ग्रामीण विकास विभाग, वित्त विभाग किसी भी सरकारी निर्णय या आदेशों में कोई उल्लेख नहीं है। यह आश्चर्य की बात है कि जिला परिषद के सदस्यों के ध्यान में आने वाला मामला जिला परिषद के प्रशासनिक तंत्र के कर्मचारियों और अधिकारियों के ध्यान में कैसे नहीं आया। यदि मनीष पुसाटे जिला परिषद के सदस्य ने समय पर शिकायत दर्ज नहीं की होती तो यह मामला गुप्त रूप से दबा दिया गया होता और जनता के लाखों रुपए डूब जाते। किसी भी मामले की फाइल संबंधित विभाग प्रमुख के माध्यम से जिला परिषद के पास आती है। यह फाइल हिंगनघाट के समूह शिक्षा अधिकारी के माध्यम से जिला परिषद में आई। यदि संबंधित समूह शिक्षा अधिकारी ने सभी मामलों का सत्यापन किया होता तो इस फाइल की यात्रा वहीं रुक जाती। विश्वसनीय सूत्रों के अनुसार इस पिछले संगठन में सुभाष टाकरे की पुरानी सर्विस बुक उनकी ही लिखावट में लिखी गई है।
जिसका अर्थ है कि सुभाष टाकरे ने जानबूझकर यह धारणा बनाई कि सर्विस बुक एक सब्सिडाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन की है। न केवल उनकी सेवा पुस्तिका में एक गैर अनुदानीय संगठन का कोई उल्लेख था, बल्कि उन्होंने वेतन नहीं मिलने के बावजूद वेतन की पुष्टि की पुरानी सेवा पुस्तिका में प्रविष्ट की है। एक जिम्मेदार अधिकारी उन्होंने व्यवस्थित रूप से यह धारणा बनाई कि उनकी पुरानी सेवा एक अनुदान सहायता संगठन में थी। इस तथ्य के बावजूद एक गैर सब्सिडी वाले संगठन में सेवाओं को जोड़ा नहीं जा सकता और उनके वेतन की सुरक्षा नहीं की गई थी। वे गुमराह करने में सफल रहे। अगर समय रहते मामला सामने नहीं आया होता तो सरकार को बकाया राशि में लगभग 20 लाख रुपए और कम से कम पच्चीस हजार रुपए प्रति माह का अतिरिक्त वेतन मिलता रहता। विस्तार अधिकारी सुभाष टाकरे के खिलाफ अवैध सेवाओं को जानबूझकर जोड़ने और गलत प्रस्ताव प्रस्तुत करने वाले समूह शिक्षा अधिकारी के खिलाफ आपराधिक कार्यवाही की उम्मीद है। सभी की निगाहें अब मुख्य कार्यकारी अधिकारी सुभाष टाकरे पर टिकी है, जो इस मामले पर व्यक्तिगत ध्यान दे और सरकार को गुमराह करने की कोशिश कर रहे सुभाष ठाकरे और लाखों रुपयों का चुना लगा रहे अन्य दोषियों के खिलाफ आपराधिक कार्रवाई करेंगे। सुभाष ठाकरे एक्सटेंशन ऑफिसर का पिछला सेवा करियर विवादास्पद और संदिग्ध रहा है। समुद्रपुर में कार्यरत क्लर्क सुयोग ठाकरे के गबन मामले में वेतन वृद्धि को रोक देने के लिए सजा सुनाई गई है और तहसील समन्वयक विशेष शिक्षक की भर्ती के मामले में भी आपराधिक कार्रवाई के साथ निलंबित कर दिया गया था। हिंगनघाट में अपने निलंबन और पोस्टिंग के बाद उन्होंने साजिश रची और एक नए प्रकार के गबन की कोशिश की, जो समय पर ध्यान में आने के कारण सफल नहीं हो पाई। तथ्य यह है कि आम लोग कह रहे हैं कि जिला परिषद में कुछ हो सकता है, उनकी बात की फिर से पुष्टि की है। मनीष पुसाटे जिला परिषद सदस्य, जिन्होंने इस मामले को सबसे आगे लाया है, सारी जानकारी दी है और मांग की है कि दोषियों के खिलाफ आपराधिक कार्रवाई की जानी चाहिए। अगर इस तरह के कोई पुराने मामले हुए तो उनकी भी जांच होनी चाहिए। हिंगनघाट से INBCN NEWS के लिए रवि एनोरकर की रिपोर्ट।